जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN। रिकॉर्ड शुद्धिकरण पखवाड़ा चल रहा है, जिसमें भू अभिलेख की त्रुटियों को सुधारा जा रहा है। इसी के तहत यदि इस तरह की त्रुटि हो कि कोई खसरे का क्षेत्रफल रिक्त आ रहा है तो उसे कैसे सुधार सकते हैं। यहाँ पर देखिए, मैं एक अठारह सौ चौहत्तर खसरा नंबर जिसका रकबा जीरो जीरो है, तो ये शून्य क्षेत्रफल यानी जीरो एरिया की त्रुटि की श्रेणी में आएगा। भूमि प्रकार खाली है, इसकी जगह निजी या शासकीय होना चाहिए। ये रिक्त भूमि प्रकार ब्लैंक लैंड टाइप की श्रेणी में आएगा। भूमि स्वामी की जगह खाली है, यहाँ पर भूमि स्वामी का नाम, यहाँ पर उसके पिता का नाम, पति या पति का नाम आना चाहिए। ये रिक्त भूमि स्वामी ब्लैंक ओनर त्रुटि की श्रेणी में आएगा। और यहाँ स्वामित्व प्रकार की जगह खाली है, यहाँ पर भूमि स्वामी होना चाहिए। ये रिक्त भूमि स्वामी प्रकार blank owners, blank ownership type की श्रेणी में आएगा। इस सर्वे नंबर में चार प्रकार की त्रुटियाँ हैं। यदि हम इन्हें सही कर लेंगे तो रिपोर्ट में इस गांव की चार त्रुटियां शून्य क्षेत्रफल, रिक्त भूमि प्रकार, रिक्त भूमि स्वामी तथा रिक्त भूमि स्वामी प्रकार की त्रुटि ठीक होकर ये कुल त्रुटि से कम हो जाएंगी और प्रोग्रेस भी दिखने लगेगी। यानी कहने का तात्पर्य ये है कि त्रुटियां एक दूसरे से कनेक्ट हैं। यदि एक गलत है तो उसके साथ तीन और गलत हैं। यदि हम एक सही करेंगे तो उसके साथ तीन त्रुटियां और सही होंगी। तो आइए इन्हें कैसे सही करना है देखते हैं। यदि आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो यकीनन आप ये वीडियो आपके काम का है। ज़रा देख लीजिए कि चैनल को आपने सब्सक्राइब किया है कि नहीं। यदि नहीं तो सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो यहाँ पर आते रहते हैं। तो इस त्रुटि को ठीक करने के लिए सबसे पहले एमपी भूलेख में लॉगिन होके खसरा डाटा सुधार मॉड्यूल में आएंगे और पहला ऑप्शन अद्यतन में खसरा संख्या डालेंगे। तो इस प्रकार से अद्यतन विवरण यानी अभी जो स्थिति है, अद्यतन पश्चात विवरण जो आप करना चाहते हैं यानी सुधार के लिए कॉलम, इसमें आप खसरे के कॉलम नंबर दो, कॉलम नंबर चार, कॉलम नंबर बारह की और टिप्पणी में प्रविष्टि कर पाएंगे। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि इसमें डाटा भरने से पहले आप मिसल बंदोबस्त जो उन्नीस सौ छियानवे संतानवे वर्ष की है तथा हस्तलिखित खसरा 2013 के पहले के आपकी तहसील के रिकॉर्ड रूम में उपलब्ध हैं तथा 2013-14 में एनआईसी आ गया था तो उसके प्रिंटेड खसरे आपके पास होंगे। इन सभी में देखकर ये संतुष्टि कर लें कि किए ये खसरा संख्या जो अपन जिस पे काम कर रहे हैं, ये खसरा संख्या में किसका नाम है, कितना रकबा है, कितनी लगान है, क्या नौइयत है, ये सारी चीज़ें देख लें। ज़्यादातर त्रुटि 2012-13 के दरमियान हुई है जब हस्तलिखित जब हस्तलिखित खसरों को एनआईसी में चढ़ाया गया है। जानकारी लेने के बाद भूमि प्रकार फिल कर देंगे, जो भी रकबा क्षेत्रफल मिला है उसे यहाँ पर भर देंगे, भू राजस्व भर देंगे, अन्य संरचना, अन्य अभियुक्तियाँ, सिंचाई का साधन इत्यादि कोई है तो वो डिटेल्स भी यहाँ पर भर देंगे। टिप्पणी में लिख देना है कि प्रकरण क्रमांक जो भी आपको प्राप्त हुआ हो, दिनांक श्रीमान अनुभागीय अधिकारी के आदेश अनुसार सुधार किया गया है। मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहता हूँ, ये सारी चीज़ें जो हम कर रहे हैं यह काफ़ी संवेदनशील कार्य है। इसमें किसी को भूमि का आवंटन और बेदखली हो सकती है। यह अनुभागीय अधिकारी के कार्य क्षेत्र का काम है, तो कृपया कोई भी साथी बगैर आदेश के उक्त कार्य ना करें। खुदा ना खास्ता इन फ्यूचर कोई दावा आपत्ति आती है और केस कोर्ट में जाता है तो आप बचाव में रहेंगे यदि आदेश अनुसार कार्य करेंगे तो। उसी आदेश में लिखित प्रकरण क्रमांक, मद, दिनांक, अधिकारी को चुनकर यहाँ पर पहले सेव कर लें, इसके बाद फाइनल सेव कर दें। इसकी रिक्वेस्ट तहसीलदार महोदय तहसीलदार महोदय के पास जाएगी, वहाँ से अनुमोदन के पश्चात ही आपने उक्त खसरा को आदेश अनुपालन में खोलना है। वहाँ से व्यक्तिगत जानकारी भरकर उसी आदेश उसी आदेश का उल्लेख यहाँ पर भी कर दें जो खसरा डाटा सुधार में किया था और फाइनल कर दें। यहाँ तक प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी और अगले दिन आपकी त्रुटि कम होके दिखने लगेगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इससे मुझे प्रोत्साहन मिलेगा। यदि कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Thank you for watching, have a nice day.